जय माता दी दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे साल 2024 में कितने ग्रहण लगेंगे, साल 2024 में कुल कितने चंद्र ग्रहण और कुल कितने सूर्य ग्रहण घटित होंगे, वह किस तिथि और किस दिनांक को किस समय पर प्रारंभ होगा और समाप्त होगा, विश्व में किन प्रमुख क्षेत्रों में दृश्यमान होंगे। साथ ही साथ यह भी बताएंगे कि क्या वे भारत में दृश्यमान होंगे अथवा नहीं। इसके साथ ही हम बताएंगे कि इस ग्रहण के सूतक कब लगेंगे और सूतक का प्रभाव कहां-कहां रहेगा। तो साल 2024 में लगने वाले सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को देंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। इससे यह होगा कि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएंगे। दोस्तों, आपको बता दें कि साल 2024 में कुल 4 ग्रहण लगेंगे, 2 सूर्य ग्रहण और 2 चंद्र ग्रहण लगेंगे। चलिए सर्वप्रथम बात करते हैं 2024 के दौरान घटित होने वाले सूर्य ग्रहण की। तो इस वर्ष के दौरान 2 सूर्य ग्रहण आकार लेने वाले हैं, जिसमें पहला सूर्य ग्रहण खंडग्रास सूर्य ग्रहण होगा और यह चैत्र माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को यानी कि 8 अप्रैल दिन सोमवार को लगेगा। इसके बाद दूसरा सूर्य ग्रहण जो कि एक कंकणाकृति सूर्य ग्रहण होगा, यह आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को यानी कि 2 अक्टूबर दिन बुधवार को लगेगा। चलिए विस्तार से जानते हैं साल 2024 के लगने वाले पहले सूर्य ग्रहण के बारे में। तो यह चैत्र माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि यानी कि 8 अप्रैल को लगेगा। इस सूर्य ग्रहण की शुरुआत रात्रि नौ बजकर बारह मिनट पे हो जाएगी और इस सूर्य ग्रहण की समाप्ति मध्य रात्रि उपरांत 8 अप्रैल को मध्य रात्रि उपरांत दो बजकर बाईस मिनट पे होगा। यह सूर्य ग्रहण पश्चिमी Europe, Pacific, Atlantic, Arctic, Mexico, उत्तरी अमेरिका, कनाडा, मध्य अमेरिका, दक्षिण अमेरिका के उत्तरी भागों में, इंग्लैंड के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में, आयरलैंड में दिखाई देगा। भारत में यह सूर्य ग्रहण दृश्यमान नहीं होगा। भारत में दृश्यमान न होने के कारण इसका भारत में कोई भी धार्मिक प्रभाव नहीं होगा और न ही इसका सूतक काल प्रभावी होगा। बात करें सूर्य ग्रहण के सूतक काल की, तो सूर्य ग्रहण में सूतक काल सूर्य ग्रहण शुरू होने के 12 घंटे पहले लग जाता है, जो कि सूर्य ग्रहण के साथ ही समाप्त होता है। जहां जहां यह सूर्य ग्रहण दिखाई देगा वहां सूतक एवं सूर्य ग्रहण के सारे नियम मान्य होंगे। बात करें साल 2024 के दूसरे सूर्य ग्रहण की, तो साल 2024 का दूसरा सूर्य ग्रहण कंकनाकृति सूर्य ग्रहण होगा। यह 2 अक्टूबर की रात्रि नौ बजकर तेरह मिनट से प्रारंभ होगा, जो कि मध्य रात्रि उपरांत तीन बजकर सत्रह मिनट तक लगेगा। यह सूर्य ग्रहण कन्या राशि और हस्त नक्षत्र में लगेगा। बात करें यह सूर्य ग्रहण कहाँ कहाँ दिखाई देगा, तो यह सूर्य ग्रहण दक्षिण अमेरिका के उत्तरी भाग, प्रशांत महासागर, Atlantic, Arctic, Chile, Peru, Honolulu, Antarctica, Argentina, Uruguay, Baker Island, French Polynesia महासागर, उत्तरी अमेरिका के दक्षिणी भाग, Fiji, New Chile, Brazil, Mexico, Peru में दिखाई देगा। भारत में यह सूर्य ग्रहण दिखाई नहीं देगा। भारत में यह सूर्य ग्रहण दिखाई नहीं देगा, इसलिए इसका कोई भी धार्मिक महत्व भारतवासियों के लिए नहीं होगा। सूतक एवं सूर्य ग्रहण के कोई भी नियम मान्य नहीं होंगे। लेकिन जिन जिन देशों में यह सूर्य ग्रहण दिखाई देगा, वहां सूर्य ग्रहण के लगने के 12 घंटे पहले ही सूतक लग जाएगा, जो कि सूर्य ग्रहण के साथ ही समाप्त होगा। बात करें साल 2024 में लगने वाले पहले चंद्र ग्रहण की। साल 2024 का पहला चंद्र ग्रहण भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि यानी कि 18 सितंबर 2024 को लगेगा, जो कि प्रातःकाल सात बजकर तैतालीस मिनट से प्रारंभ होकर आठ बजकर छियालीस मिनट तक प्रातःकाल में रहेगा। यह चंद्रग्रहण मीन राशि और पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र के अंतर्गत लगेगा। ग्रहण के समय चंद्रमा के साथ राहु स्थित होंगे और उनके सप्तम भाव में सूर्य, शुक्र और केतु उपस्थित होंगे। बात करें यह चंद्रग्रहण कहाँ कहाँ दिखाई देगा, तो यह चंद्रग्रहण दक्षिण अमेरिका, पश्चिमी अफ्रीका और पश्चिमी यूरोप में दिखाई देगा। भारत में जब यह खंडग्रास चंद्रग्रहण प्रारंभ होगा तब तक संपूर्ण भारत में चंद्रस्त की स्थिति हो चुकी होगी, इसलिए यह ग्रहण भारत में लगभग दृश्यमान नहीं होगा। केवल उपछाया प्रारंभ होते समय उत्तर पश्चिमी भारत और उत्तर दक्षिणी शहरों में चंद्रस्त होगा, इसलिए कुछ समय के लिए चंद्रमा की चांदनी में धुंधलापन आ सकता है। इस प्रकार भारत में यह उपछाया के रूप में आंशिक रूप से ही दिखाई देने के कारण यह ग्रहण की श्रेणी में नहीं आएगा। जब यह ग्रहण ही नहीं होगा तो इसका कोई प्रभाव नहीं होगा। चंद्र ग्रहण का सूतक काल चंद्र ग्रहण शुरू होने के 9 घंटे पहले लग जाता है, जो कि चंद्र ग्रहण के साथ ही समाप्त होता है। जिन जिन देशों में यह चंद्र ग्रहण दिखाई देगा वहां सूतक व चंद्र ग्रहण के सारे नियम मान्य होंगे। बात करें साल 2024 के लगने वाले दूसरे चंद्र ग्रहण के बारे में, तो यह उपछाया चंद्र ग्रहण होगा, जो कि फागुन मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि यानी कि 25 मार्च 2024 की प्रातःकाल दस बजकर तेईस मिनट से शुरू होकर दोपहर बाद तीन बजकर दो मिनट तक चलेगा।
यह चंद्र ग्रहण Ireland, England, Spain, Portugal, Italy, Germany, France, Holland, Belgium, दक्षिणी नॉर्वे, स्विट्जरलैंड, उत्तरी व दक्षिणी अमेरिका, जापान, रूस का पूर्वी भाग, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया को छोड़कर शेष ऑस्ट्रेलिया, न्यू और अधिकांश अफ्रीका में दिखाई देगा। भारत में दृश्यमान यह चंद्र ग्रहण नहीं होगा, इसलिए इसका कोई भी सूतक व चंद्र ग्रहण के नियम मान्य नहीं होंगे। तो ये मैंने आपको बताया साल 2024 में लगने वाले सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के बारे में। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।